WhatsApp चलाते हो तो WhatsApp में एक प्रॉब्लम आ रही है Pink WhatsApp के नाम से। अब यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरीके से message जो है आपके WhatsApp के किसी भी कॉन्टैक्ट के अंदर जो है यहाँ पे ये ऑटोमेटिकली शेयर हो रहा है। आप किसी को शेयर भी नहीं कर रहे हो, आप यहाँ पे ये ऑटोमेटिकली शेयर होता जा रहा है। तो इसका रीज़न क्या है, आप इसका मैं सॉल्यूशन बताऊंगा, ये ऑटोमेटिकली सेंड क्यों होता है, ये और किस वजह से हो रहा है और इसका सॉल्यूशन क्या है, इसको ठीक कैसे करेंगे। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं। WhatsApp चलाते हो तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप यहाँ पे इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर देना। तो आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब देखिए यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपका भी यहाँ पे जो है WhatsApp के अंदर जो है new pink look WhatsApp officially ये ऑटोमेटिकली किसी के WhatsApp के अंदर शेयर हो रहा है। आप किसी को शेयर भी नहीं कर रहे हो तो ये शेयर क्यों हो रहा है, मैं आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा। आप देखिए यहाँ पे अभी शेयर क्यों हो रहा है, आप यहाँ पे क्या किए हो, आप इस ये message आपको कहीं पर भी आया होगा या किसी ने आपको फ्रेंड्स या किसी ने भेजा होगा तो भेजा तो कमेंट बॉक्स में मुझे बता देना। आप यहाँ पे ये भेजने के बाद आप क्या किए हो, इस लिंक के ऑप्शन पे क्लिक करके, आप क्लिक करने के बाद आप जैसे यहाँ पे क्लिक करते हो इस लिंक के ऑप्शन पे या फिर कई बटन के ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करने के बाद कहीं आपके हाथों से क्लिक हो जाता है या फिर आपने कुछ डाउनलोड कर लेते हो, तो ऐसे में क्या होता है कि आपके मोबाइल के अंदर जो एक वायरस आ जाता है। अब ये एक वायरस है, अब इसको कैसे ठीक किया जा सकता है, अब घबराने की कोई टेंशन नहीं है। अगर आपके भी WhatsApp के अंदर जो ये वाला message जो ऑटोमेटिकली शेयर हो रहा है तो इसका रीज़न यही है कि आपने इस लिंक के ऑप्शन पे क्लिक किया है और कुछ ना तो कुछ आप वहाँ पे छेड़छाड़ किए हुए हैं। ये लिंक क्या है मैं आपको बताता हूँ। ये लिंक एक कैसे एक यहाँ पे जो है थर्ड पार्टी बंदे ने इसको यहाँ पे जनरेट किया है। अब ये एक वायरस है, अगर आप जो इसके ऊपर क्लिक करते हो या फिर कई एक्टिविटीज़ करते हो तो आपका WhatsApp जो है पूरी तरीके से यहाँ पे जो है कोई और बंदे के हाथ में आ जाता है, यानी कि किसी और बंदा यहाँ पे जो चला जाता है। तो इसलिए जो है आपका WhatsApp जो है आप यहाँ पे आपके हाथों में नहीं है, कोई और आपका WhatsApp चला रहा है वो कुछ भी कर सकता है। अब इसका सॉल्यूशन क्या है, इससे बचना कैसे है, मैं आपको बता देता हूँ। अब वीडियो पे नहीं हो तो वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि मैं आ चुका हूँ, मैं आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करने वाला हूँ। अब देखिए यहाँ पे ध्यान से देख लेना, अगर आपके साथ ये प्रॉब्लम चल रही है ऑटोमेटिक शेयर वाली, तो इसका सॉल्यूशन क्या है, सबसे पहले आप सभी को यहाँ से बैक चले जाना है। अब बैक जाने के बाद आप जस्ट यहाँ पे देख लो, अपने ब्राउज़र को ओपन कर लो, ठीक है। आप यहाँ पे ब्राउज़र को ओपन करने के बाद में आप यहाँ पे मैं जाता हूँ, ब्राउज़र को ओपन कर लिया हूँ। अब ब्राउज़र को ओपन करने के बाद अभी आप यहाँ पे को क्या, क्या करना होगा, यहाँ पे देख लो, ठीक है। जस्ट यहाँ पे आप सभी को थ्री डॉट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आप थ्री डॉट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आप जस्ट यहाँ पे देख लेना, अब थ्री डॉट के ऑप्शन पे आप जैसे क्लिक करोगे यहाँ पे आप सभी को सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा, काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। आपको यहाँ पे हिस्ट्री के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। आप हिस्ट्री के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख लो क्लियर ब्राउजिंग डाटा, ठीक है। आपका जो भी यहाँ पे जो ये प्रॉब्लम चल रही है, जो भी यहाँ पे ये इश्यूज आ चुके हैं, सब यही से ही ठीक होने वाला है। अब आपको क्या करना होगा, यहाँ पे क्लियर ब्राउजिंग डाटा के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब वीडियो को ध्यान से देख लेना। अब जैसे आप सभी लोग क्लिक करोगे, अब क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप सभी को बेसिक्स के ऑप्शन पे ये सेलेक्ट रहेगा ऊपर की तरफ, तो आपको यहाँ से इसी ऑप्शन पे क्लिक करके ऑल टाइम सेलेक्ट करना है। अब ये बेसिक्स में ऑल टाइम हो चुका है और यहाँ पे सब कुछ आपको टिक करना है, ठीक है। ये टिक कर देना है और यहाँ पे आप सभी को एडवांस के ऑप्शन पे चले जाना है। एडवांस के ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ से भी आप सभी को यहाँ से टिक कर दो।
आप टिक करने के बाद यहाँ से भी आप सभी को क्लिक करना है और यहाँ पे आपको भी ऑल टाइम का ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से आप सभी को नीचे ऑप्शन देखने को मिलेगा क्लियर डाटा, ठीक है। आप साइड में देख लो, क्लियर डाटा के ऑप्शन पे आप सभी को क्लिक करना है। जैसे क्लियर डाटा के ऑप्शन पे क्लिक करोगे यहाँ पे क्लियर के ऑप्शन पे क्लिक करना है तो आपका जो भी डाटा है यहाँ पे क्लियर हो जाएगा, ठीक है। यानी कि आप जो भी एक्टिविटी कर रहे हो कोई बंदा आपको यहाँ पे अभी कुछ भी नहीं कर पाएगा, ठीक है। अब ये सब कुछ क्लियर हो चुका है। अब क्लियर हो जाने के बाद आप अपने WhatsApp के ऑप्शन पर क्लिक कर दो। अब WhatsApp के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे ऐप इन्फो पे चले जाओ, ठीक है। आप ऐप इन्फो पे जाने के बाद जस्ट यहाँ से आप सभी को स्टोरेज के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आप स्टोरेज के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद अभी आप यहाँ पे क्या कर लो, यहाँ पे आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा क्लियर डाटा का। आप क्लियर डाटा के ऑप्शन पे क्लिक कर दो। आप यहाँ पे क्लिक करने के बाद वीडियो को ध्यान से देख लेना। अगर आप अपने WhatsApp के अंदर किसी की पर्सनल चैट है आप उसको डिलीट करना नहीं चाहते हो तो सबसे पहले WhatsApp का बैकअप ले लेना, ठीक है। WhatsApp का बैकअप ले लो, उसके बाद यहाँ से आप क्लियर डाटा कर देना। अगर आप क्लियर डाटा करोगे तो आपको बैकअप लेना पड़ेगा क्योंकि आपके WhatsApp के पूरे चैट्स जो है डिलीट हो जाएंगे। अगर आपको चैट से कुछ मतलब नहीं है तो आप यहाँ पे क्लियर डाटा कर सकते हो। बाकी नॉर्मली जो है क्लियर डाटा नहीं करना चाहते हो तो क्लियर कैच कर लो, ठीक है। अगर क्लियर कैच करने से प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है कहीं तो कहीं आप क्लियर डाटा करना ज़रूरी होगा, ठीक है। तो उसके लिए आपको WhatsApp का चैट्स बैकअप करना पड़ेगा अगर चैट्स इंपॉर्टेंट है। अब आपने यहाँ पे WhatsApp को ओपन कर लो। आप WhatsApp को ओपन करने के बाद देखो क्लियर कैच क्लियर डाटा करने के बाद आपका जो यहाँ पे क्लियर कैच करते हो तो कोई भी डिलीट नहीं होता है। अगर आप यहाँ पे क्लियर डाटा करते हो तो आपका WhatsApp री से यहाँ पे आ जाता है, यानी कि री से आपको नंबर आपको एंटर करना है, उसके बाद WhatsApp के अंदर लॉगिन हो जाना है, फिर कोई भी आपको अपडेट यहाँ पे जो है प्रॉब्लम नहीं आएगी। आप ये कर लो। ये करने के बाद आपको एक मैं सेटिंग बता देता हूँ। आप यहाँ पे आप सभी को यहाँ पे देख लो थ्री डॉट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आप थ्री डॉट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप सभी को सेटिंग्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आप सेटिंग्स के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद अभी आपको यहाँ पे मैं एक सेटिंग बताऊंगा, उसको ध्यान से कर लेना। अब यहाँ पे सेटिंग्स एंड प्राइवेसी का ऑप्शन देखने को मिलता है, मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। यहाँ पे देख लो अकाउंट का ऑप्शन, ठीक है। जस्ट अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक कर लो। अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको मिलेगा सिक्योरिटी नोटिफिकेशन, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। नीचे आपको मिलेगा शो सिक्योरिटी नोटिफिकेशन, इसको यहाँ से टर्न ऑन कर लो। बाई चांस कहीं से भी आपका कोई WhatsApp लॉगिन करता है तो आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन आएगा कि आपका WhatsApp किसी ने लॉगिन किया है, ठीक है। अब ये सब कुछ सेटिंग करने के बाद अपने मोबाइल को यहाँ से जो है रीस्टार्ट कर दो, यानी कि अपने मोबाइल को टर्न ऑफ करके ऑन कर दो। <clears throat> बाकी आपकी <clears throat> सब कुछ करने के बाद आपकी जो प्रॉब्लम जो यहाँ पे सॉल्व हो जाएगी। अगर फिर भी आपका यहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। वीडियो को लाइक कर दो और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा उन्हीं लोगों के साथ शेयर कर दो किसके साथ ये प्रॉब्लम चल रही है।